हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हमें सीखना होगा कि सर जो हमने प्रीवियस क्लास में हमारा ये लॉस के बारे में बात की थी, ट्वेंटी थाउजेंड का यहाँ लॉस है और उसके अलावा यहाँ पे ट्वेंटी टू थाउजेंड का लॉस था, यहाँ पे थर्टी थाउजेंड का लॉस था, तो सर इसको हम लोग राइट ऑफ कैसे करते हैं? तो ध्यान से सुनना, ध्यान से मेरी बात, बहुत ईजी है। आज हम सीख रहे हैं writing off, writing off discount, discount और loss on issue of debenture, loss on issue of debenture, issue of debenture. Sir उसको राइट ऑफ करना, डिस्काउंट को राइट ऑफ करना और इश्यू ऑफ डिबेंचर का जो लॉस है उसे राइट ऑफ करना, उसको राइट ऑफ करना सीख रहे हैं, ध्यान से सुनना। तो उससे पहले तो इसका हम लोग नेचर देखते हैं कि सर ये जो लॉस है ये एक तरह का, ये हमारे कैपिटल लॉस है, कैपिटल लॉस या फिर कैपिटल एक्सपेंडिचर मान लो इसको, एक्सपेंस या फिर लॉस। तो इससे हम राइट ऑफ भी हमारे कैपिटल प्रॉफिट्स में से करेंगे, राइट ऑफ भी हमारा कैपिटल प्रॉफिट से होगा, कैपिटल प्रॉफिट। अब हमारा कैपिटल प्रॉफिट कौन कौन सा है सर? पहला कैपिटल प्रॉफिट है वो सिक्योरिटी प्रीमियम, सिक्योरिटीज प्रीमियम। उसके बाद में याद है ना सिक्योरिटी प्रीमियम कहाँ से आता है? जब हम हमारे शेयर्स इशू करते हैं और उस पर प्रीमियम लेते हैं, इशू प्राइस से जो भी ज्यादा अमाउंट लेते हैं वो अपना प्रीमियम होता है, तो अगर वो पड़ा है तो उससे राइट ऑफ कर लो। इसके अलावा हमारे पास अगर कैपिटल रिजर्व में पैसे पड़े हैं तो कैपिटल रिजर्व, रिजर्व में हमारे पास प्रॉफिट पड़ा है तो उसके अलावा अगर हमारे पास कुछ और कैपिटल प्रॉफिट हैं, कैपिटल प्रॉफिट्स, तो उससे राइट ऑफ कर लो। ये तीनों के तीनों हमारे कैपिटल प्रॉफिट्स होते हैं, तो इससे हम हमारे इस लॉस को राइट ऑफ कर लेते हैं। क्लियर है ना ये बात यहां तक? जी सर बिल्कुल क्लियर है। अगर हमारे पास इन कैपिटल प्रॉफिट्स में पैसे नहीं है तो हमारे पास एक लास्ट ऑप्शन जिसको हम लोग ब्रह्म-, ब्रह्मास्त्र बोलते हैं, अगर इनमें पैसे नहीं है तो हम हमारा लास्ट ऑप्शन यूज कर सकते हैं जिसको हम बोलते हैं पी एंड एल अकाउंट से। कहां से? पी एंड एल से। तो हम पी एंड एल से राइट ऑफ कर सकते हैं। अब सुनना, कंपनी में पी एंड एल को पी एंड एल नहीं बोला जाता, थोड़ी बहुत इज्जत दी जाती है, तो उसको बोलते हैं statement of profit and loss या इनकम, स्टेटमेंट ऑफ इनकम। तो मैं लिख रहा हूं, हमारे पास एक डी ऑप्शन भी है, statement of profit and loss, ठीक है, statement of profit and loss. तो अगर इनमें हमारे पास कुछ भी प्रॉफिट या नहीं पड़ा तो हम statement of profit and loss से भी इसको राइट ऑफ कर लेंगे। अब देखो राइट ऑफ करने की एंट्री क्या होती है, ध्यान से सुनना। सिक्योरिटी प्रीमियम्स वगैरह या फिर प्रॉफिट, ये हमारा एक तरह का प्रॉफिट है, ठीक है ना, और ये हमारे पास लायबिलिटी साइड में पड़ा रहता है। याद होगा जब अपन ने बैलेंस शीट देखी है तो कहां पड़ा है?
लायबिलिटी साइड में। तो डेफिनेटली सर इनका बैलेंस है वो क्रेडिट होगा, इनका बैलेंस हमारे पास क्रेडिट में पड़ा है। क्या पड़ा है? क्रेडिट में। और ये जो लॉस है ना, याद करो हमने एंट्रीज में इन लॉस को डेबिट देखा था, हमने इन लॉस को डेबिट किया था, याद है क्या ये बात? तो ये डेबिट और ये क्रेडिट। तो ध्यान से सुनना, राइट ऑफ करने के लिए मैं इस डेबिट को कर दूंगा क्रेडिट, क्या कर दूंगा, इसको कर दूंगा क्रेडिट, और ये जो क्रेडिट में पड़ा है इसको कर दूंगा डेबिट। तो ये अपने आप खत्म हो जाएंगे एक दूसरे से। समझ में आई बात? देखो एंट्री क्या होगी, ध्यान से सुनना। ये जो लॉस है इनको करूंगा क्रेडिट, और ये जो प्रॉफिट्स जो मेरे लाइबिलिटी में पड़े हैं, जिनका बैलेंस मेरे पास क्रेडिट है, जिनका बैलेंस मेरे पास क्रेडिट है, इनको कर लूंगा डेबिट। तो देखो ना एंट्री क्या बनी, एंट्री बनी security premium account, security premium account debit, capital reserves debit, उसके बाद में कैपिटल प्रॉफिट्स कुछ भी हो सकता है हमारे पास, कैपिटल प्रॉफिट्स जो भी। सर कैपिटल प्रॉफिट कैसे आता है? जब अब हमने हमारी फिक्स एसेट को उसकी कॉस्ट प्राइस से ज्यादा में सेल कर दी, मान लो खरीदा था एक लाख रुपए में, सेल कर दी एक लाख बीस हजार में, तो ये जो बीस हजार रुपए का प्रॉफिट होगा वो अपना कैपिटल प्रॉफिट है। क्लियर है ना ये बात? जी सर। तो कैपिटल प्रॉफिट और टू कर दूंगा मैं, टू इन लॉसेस को, तो इन दोनों लॉस को मैं एक कॉमन नाम से लिखूंगा, loss on issue of debenture, loss on issue of debenture, ठीक है। तो अगर मैं loss on issue of debenture बोलूं तो समझ जाना कि मैं discount on issue of debenture की भी बात कर रहा हूं और loss on issue of debenture की भी बात कर रहा हूं। तो देखो to discount on issue of debenture और to loss on issue of debenture. देखो ना मैंने इनको यहां डेबिट किया था, याद आया ना, डेबिट किया था। इस एंट्री में मैंने क्या किया है, देखो यहां पे discount on issue of debenture ये भी डेबिट में पड़ा है, loss on issue of debenture ये भी डेबिट में पड़ा है, तो इनको मैं कर दूंगा क्रेडिट। इसीलिए मैंने एंट्री क्या पास की है, security premium account debit, capital reserves account debit, capital profits account debit, to discount on issue of debenture हो गया और to loss on issue of debenture हो गया। ये हमने राइट ऑफ कर दिया। अगर बाय the way हमारे पास इनमें प्रॉफिट नहीं पड़ा होता है, इसमें हमारे पास प्रॉफिट नहीं है इनफ, तो मैं क्या करूंगा, फिर मैं statement of, statement of profit and loss से ही इनको राइट ऑफ करूंगा। तो एंट्री क्या होगी, एंट्री क्या होगी याद रखना, एंट्री होगी statement of profit and loss account debit, statement of profit and loss account debit to discount on issue of debenture, discount on issue of debenture और to loss on issue of debenture.
Discount on issue of debenture और to loss on issue of debenture. Sir हमने जर्नल एंट्रीज तो सीख ली, बहुत ईजी एंट्री थी। सर हमें ये तो बताओ ना कितना कितना अमाउंट हम राइट ऑफ करेंगे, कितना कितना अमाउंट हमें कितना करना है, पूरा का पूरा राइट ऑफ कर दें या कैसे करें। देखो इसके लिए एक प्रोसेस है। अगर हमारे पास इनमें प्रॉफिट्स पड़ा है, इनमें प्रॉफिट्स पड़ा है तो पूरा का पूरा एक साथ कर दो, एक साथ उसको राइट ऑफ कर दो। लेकिन अगर हमें उसको राइट ऑफ करना होगा statement of profit and loss से, तो यार एक साथ क्यों करूं मैं? एक बात बताओ, अगर मैंने इससे किया तो ये तो हम ईयर के एंड में बनाते हैं, हाँ, और अगर मैंने पूरा का पूरा लॉस इससे राइट ऑफ कर दिया, ये कहां से आता है? मेरे पूरे साल की जो ऑपरेशन या जो एक्टिविटी है पूरे साल की, मैंने कितना सेल किया, कितनी मेरी कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड थी, उसमें से सेल में से मैंने कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड को लेस किया, फिर मैंने मेरे सारे एक्सपेंस लेस किए, उसके बाद में तो मेरा उस साल का प्रॉफिट एंड लॉस आता है। तो मैंने अगर यार उस साल, अ, मैंने डिबेंचर का ये जो कैपिटल लॉस जो भी है मेरे पास, उनको मैंने उस एक पर्टिकुलर ईयर के statement of profit and loss से राइट ऑफ कर लिया, तो ये तो नाइंसाफी हो जाएगी ना इस statement of profit and loss के साथ। पूरा का पूरा लॉस इस एक ही साल के पी एंड एल पे इफेक्ट डालेगा। समझ आ रही है बात? तो अगर मैं उसको statement of profit and loss से राइट ऑफ करता हूं तो इसके लिए एक प्रोसेस चलती है पूरी की पूरी। तो सुनना ध्यान से मेरी बात, आपको एक चीज समझा दूं मैं, एक चीज समझा दूं। Statement of profit and loss से उसको राइट ऑफ करने के लिए हमें एक पूरी चीज सीखनी होगी कि हमने उन डिबेंचर को यूज कितना किया। देखो ध्यान से, मान लो कि मैंने फर्स्ट केस समझा रहा हूं मैं अच्छे से, मान लो कि मैंने आठ लाख रुपए के डिबेंचर इशू किए, आठ लाख रुपए के डिबेंचर है, इसको मैंने आठ लाख रुपए के डिबेंचर है, इसको मैंने टेन परसेंट डिस्काउंट पे इशू किया है, टेन परसेंट डिस्काउंट पे। चलो टेन इसको ट्वेल्व कर लो, कितना कर लो ट्वेल्व, ताकि आपको समझने में ईजी हो जाए, ताकि आपको समझने में ईजी हो जाए। इसको मैंने ट्वेल्व परसेंट डिस्काउंट पे इशू किया तो मेरा डिस्काउंट का अमाउंट कितना आया, ninety six thousand rupees. Ninety six thousand rupees मेरा डिस्काउंट का अमाउंट आया, ठीक है। ये मेरा लॉस हो गया, लॉस मान लो या फिर discount on issue of debenture मान लो, एक ही बात है, discount on issue of debenture या लॉस हो गया मेरा ये। अब मैं इसको राइट ऑफ करूंगा तो देखो राइट ऑफ करने की एक प्रोसेस चलती है, ध्यान से सुनना। मैंने ये जो डिबेंचर इशू किए हैं, लोन लिया है, वो मैंने लिया है मान लो एक जनवरी को, एक जनवरी टू थाउजेंड सिक्सटीन को, यहाँ मैंने एट लाख रुपीस का लोन ले लिया और ये मैंने लिया है टोटल चार साल के लिए, फोर ईयर्स के लिए। कितने साल के लिए? चार साल के लिए। और मैं चार साल के बाद में इनका रिडेम्पशन कर दूंगा एक साल, एक साथ। कितने साल के बाद में? चार साल के बाद में। तो यहां से लेके पूरा चार साल कहाँ कंप्लीट होते हैं, ध्यान से सुनना, मान लो यहां कंप्लीट होते हैं चार साल, यहां से लेके एक दो तीन और चार, ये जो यहां से यहां तक मेरा एक साल हो गया, यहां से लेके यहां तक मेरा सेकेंड ईयर है, यहां से लेके यहां तक मेरा थर्ड ईयर है, यहां से यहां तक मेरा फोर्थ ईयर है। क्लियर है जी सर?
तो यहाँ 2016, 2017, 2018, 2019 और 2020 देखो मैंने डिबेंचर इशू किए थे फ़र्स्ट जनवरी 2016 को, फिर मैंने पूरे साल उन डिबेंचर को काम में लिया, फिर अगले साल भी मैंने उनको पूरे अमाउंट को काम में लिया, अगले साल भी लिया और अगले साल, और यहाँ मैं उसका कर रहा हूँ रिडेम्पशन। यहाँ क्या कर रहा हूँ मैं उसका रिडेम्पशन, रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर, मतलब उसका रीपेमेंट कर रहा हूँ। बताओ क्या कर रहा हूँ, रीपेमेंट, रीपेमेंट कर रहा हूँ। समझ में आ गई ना बात? ठीक है, मुझे एक बात बताओ, मैंने यहाँ डिबेंचर इशू किया और मुझे यही पता चल गया ना कि मेरा 96,000 का लॉस था, 96,000 का। अब मैंने उसको इसी साल के स्टेटमेंट ऑफ, ये जो 2016 का स्टेटमेंट यहाँ क्लोज होगा ना, यहाँ पे इस तारीख पे डेट क्या होगी, 31 दिसंबर 2016। यहाँ डेट क्या होगी, 31 दिसंबर 2016। तो क्या मैं उस पूरे इसी साल के पी एंड एल को 96 दे दूं? ये तो नाइन साफी हो जाएगी बेचारे उस पी एंड एल के साथ। तो मुझे उस इस अमाउंट को डिवाइड करना होगा इन सभी साल में, क्योंकि मैंने यहाँ भी तो डिबेंचर को यूज किया है, यहाँ भी मैंने डिबेंचर का अमाउंट यूज किया है, यहाँ भी मैंने डिबेंचर का अमाउंट यूज किया है, यहाँ भी मैंने डिबेंचर का अमाउंट यूज किया है, मैंने चारों साल में उसको यूज किया है। तो सुनना मेरी बात ध्यान से, इस 96 को मैं इक्वल डिवाइड कर लूंगा, तो 96 डिवाइड बाई 4, 96 डिवाइड बाई 4, तो मैं हर साल 24,000 रुपीज मेरे पी एंड एल में डालूंगा। तो अब ना इस साल का पी एंड एल नाराज नहीं होगा, वो बोलेगा हाँ कोई बात नहीं, तुम लोगों को भी मिलेगा आगे, टेंशन मत लो, मैं अकेला लॉस बियर नहीं कर रहा, तुम लोगों को भी लॉस दूंगा मैं, 2017 वाले को, 2018 वाले को, 2019 वाले पी एंड एल को भी। समझ आई बात? हम्म, समझ आई ना अच्छे से? यहाँ होगा एक्चुअली थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2019। अब समझ में आई बात? ये उनकी स्टार्टिंग की डेट है, एक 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 दो हज़ार उन्नीस, और ये होगा थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2019, ठीक है ना। तो सर समझ में नहीं आया है हमने इनको इक्वल क्यों बांटा, क्योंकि भाई ये डिबेंचर 8 लाख रुपए के डिबेंचर यहाँ भी तो काम आ रहा है ना, यहाँ भी हर साल काम आ रहा है, हमने रिडेम्पशन उसका यहाँ किया है, इसलिए मैंने क्या किया, उसके जो लॉस को है वो 4 साल में डिवाइड कर दिया यहाँ पे। तो मुझे अब देखो मैं हर साल चौबीस हज़ार रुपये, चौबीस हज़ार रुपये मेरे पी एंड एल में राइट ऑफ करूंगा। समझ आ गई ये बात? चौबीस हज़ार और चौबीस हज़ार, चौबीस चौबीस अड़तालीस, और यहाँ पे करके टोटल कितना हो गया, नाइन्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। यहाँ ये 24 हो गया, यहाँ तक 48 हो गया, यहाँ तक 72 के आसपास हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा 96 के आसपास, तो टोटल मेरा लॉस कवर हो जाएगा यहाँ पे। जी सर समझ में आ गया बहुत अच्छे से। अ, इसका ना एक तरीका और है, इसका एक तरीका और है, मैं इसी को ना दूसरे तरीके से समझाता हूं ताकि दूसरा तरीका वो यूनिवर्सल है, आप उसको किसी भी मेथड में अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि आगे आपके पास सिचुएशन चेंज होने वाली है, तो आप उस मेथड को आगे भी काम में ले सकते हो। देखो First year, second year, third year और फोर्थ ईयर। ध्यान से सुनना, फर्स्ट ईयर मैंने कितने डिबेंचर्स को काम में लिया? सर पूरे के पूरे आठ लाख मैंने फर्स्ट ईयर काम में लिए हैं। सेकेंड ईयर भी मैंने पूरे के पूरे आठ लाख रुपए के डिबेंचर्स को काम में लिया। तीसरे साल भी मैंने पूरे के पूरे आठ लाख के डिबेंचर को काम में लिया। चौथे साल भी मैंने पूरे आठ लाख के डिबेंचर को काम लिया। फिर मैंने उसका यहाँ पे रिडेम्पशन कर दिया था, तो आगे मेरे पास कुछ है नहीं, ठीक है। अब मुझे इनको रेशियो में कन्वर्ट करना पड़ेगा। किसमें? रेशियो में। रेशियो में तो इनका रेशियो निकालूंगा तो जीरो से जीरो काट दो सबको और फिर आठ आठ, तो ये आ जाएगा one raise to one raise to one raise to one, और इनका कर लो टोटल, ये आ जाएगा फोर। कितना आ जाएगा? फोर। इसको अगर मैं प्रपोर्शन में लिखूं तो वन बाई फोर लिखूंगा यहाँ पे, वन बाई फोर, इसको लिखूं तो वन बाई फोर, इसको लिखूंगा तो वन बाई फोर, इसको लिखूंगा तो वन बाई फोर। अब मैं ना वो लिखूंगा कि मैं हर साल मेरे उस लॉस को राइट ऑफ कितना कितना करूंगा, तो मैं one fourth one fourth write off करूंगा हर साल। यहां देखो नाइन्टी सिक्स थाउजेंड का मेरा लॉस था, multiply one by four, ninety six thousand का मेरा लॉस था, multiply one by four, ninety six thousand का मेरा लॉस था, मल्टीप्लाई वन बाई फोर, और उसी तरह से मैं यहां लिख लूंगा मल्टीप्लाई वन बाई फोर। तो मैं हर साल कितना ही रुपए राइट ऑफ करूंगा मेरे statement of profit and loss से? Twenty four thousand rupees, twenty four thousand rupees, twenty four thousand rupees और ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज। आपको इस तरह से क्वेश्चन को सॉल्व करना है। क्लियर है जी सर? समझ में आ गई मेरे ये बात है। अब चलो चलते हैं आगे, और एक हमें अकाउंट बनाना सीखना होगा। क्या सीखना होगा? अकाउंट बनाना सीखना होगा। उससे पहले मैं आपके सामने एक सिचुएशन और क्रिएट करना चाहता हूं, एक सिचुएशन और क्रिएट करना चाहता हूं। देखो नेक्स्ट, नेक्स्ट सिचुएशन क्या है। हमने एट लाख रुपीस के डिबेंचर इशू किए हैं, हाँ, और इसको मैंने ट्वेल्व परसेंट डिस्काउंट पे, मतलब मेरा लॉस हो गया नाइन्टी सिक्स थाउजेंड रुपीस का। लॉस कितना हो गया? नाइन्टी सिक्स थाउजेंड रुपीस का। अब सुनना, अब क्या कर रहा हूं मैं, मैंने फर्स्ट ईयर में, अब मैं क्या कर रहा हूं, यहां तो मैंने सबसे लास्ट में रिडेम्पशन किया था, याद करो सबसे लास्ट में रिडेम्पशन किया था। अब इस केस में मैं क्या कर रहा हूं, ध्यान से सुनना, इशू कब किया था? इशू किया था फर्स्ट जनवरी 2016 को, फर्स्ट जनवरी 2016 को। अब सुनना मैं क्या कर रहा हूं, मैंने फर्स्ट ईयर के एंड में मान लो कुछ भी रिडेम्पशन नहीं किया, हम्म, सेकेंड ईयर में मैंने क्या किया, मैंने दो लाख रुपए के डिबेंचर का रिडेम्पशन कर दिया। उसके बाद यहां आ जाओ, फिर उसके बाद मैंने फिर से दो लाख रुपए के डिबेंचर का रिडेम्पशन कर दिया। हम्म, उसके बाद यहां पे मैं कुछ भी रिडेम्पशन, उसके बाद यहां पे मैंने पता है क्या, देखो फर्स्ट ईयर में मैंने कुछ भी रिडेम्पशन नहीं किया, फिर मैंने दो लाख रुपए का रिडेम्पशन कर दिया, फिर मैंने दो लाख का रिडेम्पशन कर दिया, और फिर सबसे लास्ट में मैंने चार लाख रुपए सीधा ही रिडेम्पशन कर दिया। यहाँ पे हो गया ना टोटल आठ लाख रुपए का पेमेंट, दो का यहां कर दिया, दो का यहां पेमेंट कर दिया, चार का यहां कर दूंगा। तो सुनना मेरी बात, फर्स्ट ईयर में मैंने कितने डिबेंचर्स को काम में लिया सर? पूरे आठ लाख के डिबेंचर को काम में लिया था। सेकेंड ईयर में मैंने कितने डिबेंचर को काम में लिया सर? यहां भी आठ लाख के डिबेंचर को काम में लिया, और सेकेंड ईयर के लास्ट में मैंने दो लाख रुपए का रिपेमेंट कर दिया। तो बताओ तीसरे साल मैंने कितने डिबेंचर्स काम में लिए सर? छह लाख रुपए के डिबेंचर काम में लिए मैंने। क्लियर है? फिर यहां पे मैंने फिर से दो लाख का रिडेम्पशन कर दिया, तो बताओ इस साल मैंने कितने काम में लिए?
इस साल मैंने चार लाख रुपए के डिबेंचर काम में लिए थे और फिर मैंने सबसे लास्ट में उसका रिपेमेंट कर दिया। सबसे लास्ट में उसका क्या कर दिया? रिपेमेंट कर दिया। सर, ऐसे क्वेश्चन को कैसे करेंगे हम? ऐसे क्वेश्चन करने के लिए दोबारा हमें ये टेबल बनानी होगी और सुनना। फ़र्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। अब देखो ध्यान से ध्यान से सुनना। फ़र्स्ट ईयर मैंने कितने डिबेंचर काम में लिए? Sir, ten, eight lakh rupees के। सेकंड ईयर भी मैंने एट लाख रुपीज़ के डिबेंचर काम में लिए ना। हम्म? थर्ड ईयर मैंने सिक्स सिक्स लाख रुपीज़ के डिबेंचर काम में लिए, फिर मैंने फोर लाख रुपीज़ के डिबेंचर को काम में लिए। इसके बाद मैं यहाँ लिखता हूँ रेशियो। रेशियो ये हो जाएगा कितना? आ, अगर मैं इसको देखूँ तो टू की टेबल से कट जाएगा ना ये, या फिर चलो मैं दो लाख से काट लेता हूँ, ये हो गया टू टाइम, ये हो गया थ्री टाइम, ये हो गया फोर टाइम, फोर टाइम। अब इसका कर लूंगा मैं total, four plus four eight, eight plus three eleven और ये टू थर्टीन, ये हो जाएगा थर्टीन। अगर मैं इसको प्रपोर्शन में लिखूँ तो four by thirteen, four by thirteen और थ्री बाई थर्टीन और ये हो जाएगा टू बाई थर्टीन। यहाँ तक समझ में आई क्या बात अच्छे से? देखो ध्यान से। अब मैं क्या करूंगा, मेरा जो लॉस था ना नाइन्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का, देखो डिस्काउंट कितना, लॉस कितना नाइन्टी सिक्स थाउजेंड का, उसको मैं ऐसे राइट ऑफ करूंगा four by three of ninety six thousand. अच्छा वैसे लिख देता हूं ताकि आपको इजीली समझ में आ जाए। नाइन्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का अगेन फोर बाई थर्टीन, फिर से नाइन्टी सिक्स थाउजेंड का अगेन थ्री बाई थर्टीन और फिर से नाइन्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का टू बाई थर्टीन। इस तरह से ये हर साल के पी एंड एल में जाएगा। ये जो अमाउंट यहाँ जो आएगा वो हर साल के पी एंड एल में जाएगा, क्योंकि हम इक्वल तो दे नहीं सकते क्योंकि हमने अलग अलग अमाउंट को यूज किया है। हम्म तो ninety six thousand multiply four by thirteen, multiply four by thirteen, तो यहाँ जाएगा two nine five three eight. Again यहां पे भी सेम आएगा ना, two nine five three eight. चलो आगे चलते हैं। Ninety six thousand multiply three by thirteen, तो यहाँ कितना आ जाएगा ट्वेंटी टू थाउजेंड तीन और थ्री का फोर कर रहा हूं मैं, आगे आ जाओ इसको ninety ninety six thousand multiply two by thirteen, तो यहाँ अमाउंट आएगा fourteen thousand seven six nine. ठीक है, तो इस तरह से क्या होगा, ये हमने इसके डिस्काउंट को अलग अलग बांट लिया। अब मैं इसका टोटल करूंगा तो अपने नाइन्टी सिक्स ही आएगा, कोई एक दो रुपये ऊपर नीचे हो सकता है। उनतीस हज़ार पाँच सौ अड़तीस, उसके बाद में उनतीस हज़ार पाँच सौ अड़तीस, फिर ये हो जाएगा बाईस हज़ार एक सौ चौवन, ये हो जाएगा चौदह हज़ार सेवन सिक्स नाइन। तो ये कितना हो गया पचानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे। चलो इसको मैं बढ़ा के इसको सत्तर कर लेता हूँ, ठीक है, तो ये हो जाएगा अपना ninety six thousand rupees, ninety six thousand rupees. इसमें एक रुपया और ऐड करेंगे तो वो क्या पॉइंट्स की वजह से थोड़ा बहुत हो गया इधर उधर। चलो तो अब हमें पता चल गया हर साल के पी एंड एल से इतना अमाउंट, इतना अमाउंट राइट ऑफ करना है, इतना अमाउंट हमें राइट ऑफ करना है। और सर राइट ऑफ करने की एंट्री हमें आती है, एंट्री करेंगे statement of profit and loss account debit to discount on issue of debenture और to loss on issue of debenture. इस तरह से हम उसको राइट ऑफ कर लेंगे। अब नेक्स्ट क्लास में हम इसका एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। तब तक के लिए thank you.